Welcome to next exam. आज है 24 सितंबर 2023 और 24 सितंबर 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बधिर व्यक्तियों के मानवाधिकारों को बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाली सांकेतिक भाषा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस मनाया जाता है। अच्छा, अभी 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया और हर बार मैं आपको बता रहा हूँ कि भारत में कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पे सबसे ज़्यादा नारियल होते हैं? कर्नाटक। अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया में कौन सा ऐसा देश है जहाँ सबसे ज़्यादा नारियल होते हैं, तो इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में सबसे ज़्यादा नारियल होते हैं। दूसरे नंबर पे फिलीपींस है और तीसरे नंबर पे अपना देश भारत है। अच्छा, 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया गया। 7 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय पुलिस सहयोग दिवस मनाया गया। 8 सितंबर को विश्व फिजियोथेरेपी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया। 9 सितंबर को शिक्षा को हमले से बचाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व प्राथमिक चिकित्सा दिवस मनाया गया और 9 सितंबर को ही हिमालय दिवस भी मनाया गया। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस मनाया गया। 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को लोकतंत्र का अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया गया। 15 सितंबर को ही नेशनल इंजीनियर्स डे भी मनाया गया। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया। 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस मनाया गया। 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया गया और 22 सितंबर को विश्व गेंडा दिवस मनाया गया। तो सितंबर में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने अत्याधुनिक एआई संचालित युद्धक टैंक बराक का अनावरण किया है? तो ये अत्याधुनिक एआई संचालित युद्धक टैंक है बराक, इसका अनावरण अभी इजराइल ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब इजराइल, तो ये है मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू सेकल। और इजराइल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? बेंजामिन नेतन्याहू। अच्छा, इजराइल के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? इसाक हरजोग। अभी इजराइल के शोधकर्ताओं ने स्टेम कोशिकाओं से कृत्रिम भ्रूण बनाया। बीईएल ने इजराइल की एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ समझौता किया। इजराइल प्राकृतिक गैस उत्पादन में 60% की वृद्धि करेगा। इजराइल की संसद में न्यायपालिका के अधिकार छीनने वाला बिल पास किया गया। और फिजी इजराइल में अपना पहला दूतावास खोलेगा। अच्छा, इजराइल की संसद का नाम भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। इजराइल की संसद का नाम क्या है? नेसेट। इजराइल में एक स्टेट का नाम गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया। इजराइल का एक शहर है तेल अवीव, यहाँ पे एक स्टेट का नाम बदल के गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया है। इतना आपको इजराइल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Satyajit Ray film and television institute के गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया गया? तो Satyajit Ray film and television institute के गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष के रूप में मलयालम अभिनेता और राजनेता सुरेश गोपी को नामित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है मलयालम अभिनेता और राजनेता सुरेश गोपी। अच्छा, अभी ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के चेयरमैन एस के स्वामी चुने गए। एसईसीआई के निदेशक का पदभार जोसित रंजन ने संभाला। कर्नाटक टेबल टेनिस एसोसिएशन का अध्यक्ष रक्षा रमैया को चुना गया। नीरज मित्तल ने दूरसंचार विभाग के सचिव के रूप में कार्यभार संभाला। श्याम सुंदर गुप्ता ने मध्य रेलवे के प्रधान मुख्य परिचालन प्रबंधक के रूप में कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना है? तो अभी अपना देश भारत ऑस्ट्रेलिया को हराकर आईसीसी के तीनों फॉर्मेट में नंबर वन बना, यानी कि टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट तीनों फॉर्मेट में अपना देश भारत आईसीसी की रैंकिंग में नंबर वन बन गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी भारत ने आठवीं बार एशिया कप खिताब जीता है। भारत ने संवादात्मक भुगतान के लिए हेलो यूपीआई लॉन्च किया। भारत ग्लोबल इंडिया एआई 2023 के पहले संस्करण की मेजबानी करेगा। भारत ने चौथी बार एशियन चैंपियन ट्रॉफी जीती है और वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023 में भारत टॉप पर रहा। और अपना देश भारत दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर भी बना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अखिल मिश्रा का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो अखिल मिश्रा ये एक बॉलीवुड एक्टर थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थे अखिल मिश्रा। आपने थ्री इडियट मूवी तो देखी होगी ना, उसी थ्री इडियट मूवी में इन्होंने लाइब्रेरियन का रोल किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बेस में राष्ट्रीय पुस्तक मेले की मेजबानी कौन कर रहा है? तो अभी लखनऊ इस बार बेस में राष्ट्रीय पुस्तक मेले की मेजबानी कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। लखनऊ के बलरामपुर गार्डन में ये बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला शुरू हुआ है। ये 22 सितंबर को शुरू हुआ है और 2 अक्टूबर तक चलेगा। अच्छा, लखनऊ सुन के कुछ याद आता है? लखनऊ में बानर वन बनाए जाएंगे और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बक्के वेंकटैया को किस राज्य के एस सी एस टी आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया? तो बक्के वेंकटैया इनको तेलंगाना के एस सी एस टी आयोग का नया अध्यक्ष चुना गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं बक्के वेंकटैया। अब तेलंगाना, तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन। अच्छा, तेलंगाना सरकार ने विद्यार्थियों के लिए मुख्यमंत्री नाश्ता योजना की घोषणा की। कॉर्निंग इंक भारत में तेलंगाना में अपनी गोरिल्ला ग्लास मैन्युफैक्चरिंग सुविधा स्थापित करेगा। भारत का पहला solar roof cycling track Hyderabad को मिला है। तेलंगाना सरकार गृह लक्ष्मी योजना शुरू करेगी। भारत की पहली आई ए you fifty kilometre विश्व चैंपियनशिप की मेजबानी हैदराबाद करेगा। और आलोक आराधे ने तेलंगाना के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जियोर्जियो नेपोलिटानो का निधन हुआ है? तो जियोर्जियो नेपोलिटानो ये इटली के पूर्व राष्ट्रपति थे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और अभी इनका निधन हो गया। और ऐसा कहा जाता है कि इन्होंने इटली को ऋण से मुक्त किया था। तो ये थे जियोर्जिया नेपोलिटानो और अभी इनका निधन हो गया। अब इटली, तो ये है मैप में इटली। इटली कैपिटल क्या है? रोम। इटली करेंसी क्या है? यूरो। और इटली के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ शुरू हुआ है? तो अभी गोवा में भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव शुरू हुआ। तो उस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब गोवा, तो ये है मैप में गोवा। गोवा की कैपिटल क्या है? पणजी। गोवा के चीफ मिनिस्टर कौन है? प्रमोद सावंत। और गोवा के गवर्नर कौन है? P S Sreedharan Pillai.
अच्छा, गोवा सरकार ने अपने सरकारी अस्पतालों में आईवीएफ ट्रीटमेंट को फ्री कर दिया है। गोवा के मुख्यमंत्री ने the biodiversity atlas of Mayem village का अनावरण किया। गोवा दुनिया की सबसे बड़ी राष्ट्रीय पुरुष प्रतियोगिता की मेजबानी करेगा और गोवा में आयुष स्वास्थ्य सेवाओं और अनुसंधान सुविधा का उद्घाटन हुआ है। अच्छा, गोवा में बोंडला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोटिगांव वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और भगवान महावीर नेशनल पार्क भी गोवा में है। अच्छा, गोवा सुन के कुछ याद आता है? गोवा मुक्ति दिवस और गोवा स्थापना दिवस आपके माइंड में क्लिक करना चाहिए। गोवा मुक्ति दिवस हर साल 19 दिसंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से मुक्त हुआ था। और गोवा स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? 23 मई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन ने किस देश के साथ रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की? तो अभी चाइना ने सीरिया के साथ रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब सीरिया, तो ये है मैप में सीरिया। सीरिया की कैपिटल क्या है? दमस्कस। सीरिया की करेंसी क्या है? सीरियन पाउंड। और सीरिया के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? बशर अल असद। कौन है? बशर अल असद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत के किस रेसलर को कांस्य पदक मिला है? तो विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत की रेसलर अंतिम पंघाल को कांस्य पदक मिला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं अंतिम पंघाल। और अभी सर्बिया के बेलग्रेड में चल रही विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप में इनको कांस्य पदक मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने एमएसएमईज के लिए neo for business banking platform launch किया? तो अभी एक्सिस बैंक ने एमएसएमईज के लिए neo for business banking platform launch किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये एक स्पेशल ट्रांजैक्शन बैंकिंग प्लेटफॉर्म है जो स्पेशल रूप से एमएसएमई के लिए लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के जागोरी को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया? तो जागोरी ये ग्रीस में है और इसको अभी यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में जोड़ा गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये एक लुभावने प्राकृतिक परिदृश्य के लिए फेमस है। अब ग्रीस में है तो ये है मैप में ग्रीस। ग्रीस की कैपिटल क्या है? एथेंस। ग्रीस की करेंसी क्या है? यूरो। और ग्रीस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? क्रियाकोस मित्सोताकिस। कौन है? क्रियाकोस मित्सोताकिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा समूह एशिया की सबसे बड़ी मलिन बस्तियों में से एक धारावी का पुनर्विकास करेगा? तो अडानी ग्रुप अभी एशिया की सबसे बड़ी मलिन बस्तियों में से एक धारावी का पुनर्विकास करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम किसान एआई चैटबॉट किसने लॉन्च किया है? तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण राज्य मंत्री हैं कैलाश चौधरी। इन्होंने अभी पीएम किसान एआई चैटबॉट लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस देश के राष्ट्रपति को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बनने के लिए आमंत्रित किया? तो अभी प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि बनने के लिए आमंत्रित किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, अभी भी ई बुक को एक्सेस करने में कुछ स्टूडेंट को दिक्कत आ रही है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट मुझे मैसेज कर रहे हैं। आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, उसके बाद आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। अगर आपने ये इंस्टॉल की है तो इसको अपडेट जरूर करिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पहले से इंस्टॉल किए हुए हैं उनको दिक्कत आ रही है, क्योंकि एक मेजर अपडेट है इसलिए ये दिक्कत आ रही है। आपको ऐप को अपडेट कर लेना है। अगर आपने ऐप अपडेट कर लिया तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। युक्ति पब्लिकेशन का ये ऐप है, इसे आप अपडेट कर लीजिए, फिर आपको ई बुक को एक्सेस करने में, उसको हाईलाइट करने में, उसको पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में अमेरिका ने किस देश के लिए नई सुरक्षा सहायता की घोषणा की? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर NEXT EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने career से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम और ट्विटर पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram और ट्विटर पर Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.